मत्रख के सदरबजार, इस्थित अंतरगत आने वाली अशुक भिहार कॉलोणी में उसमें हडका मच गया, जब एक अस्ति वर्षी बज़ूर्ग की धुरदा हतियार से अजयात हत्यार उनेधितों कड़ी, जानकारी के अनुसार अशुक भिहार कॉलोणी के रहने वाली अस्त तक कि शब को कब्जे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भिजबा कर घटना की जांच शुरू कर दी जानकारी देते हुए S.P.C. टीम मारतन प्रकास सिंग ने बताया कि जानकारी मिली थी कि शोक व्यार कालोनी में एक वज़ूर केत्या कर दी गई है सूचना मिलते हैं पुलिस मौकेवर पहुंची है पुलिस के साथ फॉरंसिक टीम डॉग स्क्राइट टीम भी बाच कर रही है पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है पता नहीं, स्याम को तो सही देश चत्व एकेले सोते हैं ये चोटे वाइफाई बगेरा ये नीचे सोते हैं बच्चे पता नहीं क्या हुगा रात में? बाबु अब अब अन्यायका चुब कोई हमाई निजान अची कोई बात है नायका क्यों है कुछ थे आपके? ये पिता जी है हमारे अमर कृती होगी? करी वस्ती साल के लगे डगे क्या नाम तो? शिरी खुम चंस हैंदी अब कैसे मालो डोली तो? अब को सोबे बेहन बताने गई थी हम तो फलंग रहते हैं ना सोबे करीब साले साथ बजे सिक्के लगे डगे जह थी जब आलम पढ़ी ती हमुग तो रात को किसी को माले नाम पढ़ी तो? अब क्या मानते हैं क्या बताया है कुछ नहीं कर रहा है क्या कि मैं एक दमनाशक केस हुआ है कि अब क्या बताम है अब यह का हमाई समझ में कुछ नहीं आ रही हम तो अब क्या बताया है कुछ नहीं बता रहे हैं तो यह अनाचा की केस हुआ है क्या मानते है अब देख लो मैं तो पुछ इस मामले में बता नहीं सकता हूं क्या हुआ क्या नहीं हुआ है तो यह अनाचा की कोई केस बन गया है परिवार वाले कोई दुस्मनी की बात नहीं बता रहे हैं, अभी तक कोई तारीर नहीं दिये हैं, फेल ले उनिट डाग स्वाइट सारी टीमें आई हैं अपनी जाज कर रहे हैं और जैसे तारीर मिलेगी अग्रिम कारवाई पुलिस करेगी हैं। अध्या का मामला है।